तो फ्रेंड आत का हमारा टॉपिक है MCC क्या होती है MCC होती है Motor Control Center हमारे पास एक set of panels होते हैं जिनके अंदर कहीं सारी motors के control होते हैं और हम उस पूरे सेट को MCC बोलते हैं MCC हमारे पास friends जैसे कि आप clipping में देख सकते हैं मैंने थोड़ी कोशिश की आपको पूरी detail में तो नहीं मैं इस पर बता पाया लेकिन अपनी तरह से कोशिश की है MCC में हमारे पास दो incomers होते हैं दो source होते है independent source जहांसे हमारे पास power deliver होती है और हर एक incomer पे एक set of modules निरभर करते हैं power के लिए और बीच में हमारे पास एक bus coupler होता है by chance अगर कोई भी एक independent incomer interrupt हो जाता है उसकी supply बंद हो जाती है तो हम उसको रेक आउट कर देते हैं हम उसके fuses बाहर निकाल देते हैं उसको पूरी तरह आइसुलेट कर देते हैं और फिर बेस कपलर को connect कर देते हैं जिससे क्या होता इंकमर 2 अगर इंकमर 1 खराब होता है तो इंकमर 2 की supply बेस कपलर से होते हुए इंकमर 1 के modules को भी मिल जाती है जिससे वो भी उनमें भी power आ जाती है और कोई भी application जो है बीन इंट्रप्शन के लगातार चल सकती है क्योंकि हमारे पास friends जो भी जादतर हमारे पास applications होते हैं किसी plant में किसी industry में रुकनी नहीं चाहिए वो लगातार चलनी चाहिए और वो ऐसा लगातार चलती रहें क्योंकि उनके बंद होने से कोई बहुत बड़ा process जो है उसमें problem आ सकती है बहुत बड़ा नुक्सान हो सकत होता है इसलिए जादतर जो हमारे पास हर चीज़ है उसका एक second source भी बनाके रखा होता है या standby में रखा होता है कहीं सारी motors होती है अब जैसे कि bus coupler है इसमें हमारे पास दो source होगे और अगर दोर में से कोई भी एक service खराब होता है तो हम bus coupler को connect करके दूसरे source की power पहले source तक पहुचा सकते हैं इसमें जैसे आ कि आप बस MCC में जो होता है वह और भी चीज़ी होती है जैसे कि होता है control power पावर के लिए जो हमारे पास डिलीवर करते हैं एक होते control power जो मोडूल के अंदर contactors को control देगी उसमें तमाम signals को transducers को control power डिलीवर कर पाए होगे वह इसमें centrally run करती है वह और control transformer दो होते हैं जादा दर पैनल्स में पैनल्स के हमारे पास friend दो front होता है एक तो एक होता है back front को हम f1, f2, f3 इस तरीके से हम नाम देते हैं और back में हम r1, r2, r3 करके नाम देते हैं यह नाम और इसमें modules को भी हमने नाम देए थे यह जाते हैं और आप अपने वर्कर को कहते हो कि भी फलाना फलाना MCC में जाके 3FC मोडिल को है वो बंद कर देजी तो उसको क्या पता चलेगा पहले वो MCC को ढूंडेगा उसके बाद वो F3 फीडर को ढूंडेगा उसमें 3FC मोडिल कहां पर उसे दिख जाएगा क्योंकि नाम लिखा होगा और फिर वो इसको पावर को ऑफ कर सकता इससे कोई भी हाथसा होने से बचाया जा सकता है इसलिए उनको नाम ऐलाओत हो जाते हैं और फिर आप कोई भी मैंटर होगी हर एक pharmaceutical आलग-अलग्ट रेटिंग की होती है जसे कि जादातर जो होती है वो 400 A के इंकमर होते हैं 1 और 2 दोनों और 600 A के 800 A के breakers भी कहीं हो में breaker होते हैं एर सकिट breaker इस्तमाल होते हैं 600 A के 800 A के 1600 A तक की भी MCC's होती है इस से जादा की MCC's भी जादातर नहीं होती है अब यह reality में कैसा दिखता है मैं आपको एक वीडियो के जरीए समझाता हूँ ताकि आपको और अच्छी तरह से समझ में आ सके Friends जैसे कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं हमारे पास हमारे प्लांट में एक MCC है और इस तरह से हमारे पास इसके दोनों कोनों में इंकमर है जो कि जिसमें भी कि आप जो थोड़ी बड़ी बड़ी मॉड्यूल्स है वो इंकमर है और एक बीच में जो है हमारे पास वो बस कपलर है मैं आपको थोड़ा इसे पास से दिखा देता हूँ तो यह इंकमर 2 है हमारे पास 5FA इंकमर 2 400 Ampere और यह हमारे पास बस कपलर है यह भी 4FA और 400 Ampere हमारे पास इंकमर 1 है यह भी 400 Ampere है तो जिस तरह से मैंने बताया था 1FA, 1F2 यह अब यह देखें फीडर सा है हमारे पास मिल सिस्टम की MCC है और 1FA और यह हमारे पास होता है इसमें फ्रेंड्स हमारे पास हीटिंग अरेंजमेंट भी होता है हीटर भी लगाता है जैसे आप इस इंकमर की इस इंकमर की इंपुट जो है वो केबल गैलरी से होते हुई इस तरह से आ रही है हमने इसको ब्लॉक करका ताकि कोई हजार यसना हो क्योंकि पावर सप्लाइज जाता है और दूसरे जो हमारे पास स्पेस इटर्स होते हैं उस ब्लॉक में हमारे पास जैसे यहां से अब इस मॉडूल का आउट्पुट निकल रहा है यह केबल जा रही है और यहीं से इसी अरेंजमेंट से ग्लैंड लगके केबल गैलरी के अंदर जाती है और वो सूर्स तक पहुंचती है जहां पर आट्पुट जो है जरूरत होगी या पैनल लगा होगा या मोटर लगी होगी उस तरह के से वह और पूट चले जाती है और यह फ्रेंड्स आप देख सकते हैं 5FA, 4FA हमारे पास इस तरह से फीडर्स बने हुए हैं इसको अरेंजमेंट एंफिरिनीन के ब्लॉक होते हैं इस तरह से साइड से ऐसे दिखता है और वो अर्थिंग पॉइंट है नीचे और हमारे पास इस तरह से बैक साइड में आर आ गया 5R और 4R फिर फर्दर हर एक के साथ स्पेसीटर है 3R इसके साथ भी स्पेसीटर ब्लॉक हो गया 2R क्योंकि इसी स्पेसीटर के में से इंपुट और आउटपुट जो हैं केबल से निकलेंगी और एर्रेंजमेंट होगा सारा और 1RF और यह हो गया 1RE 1RD 1RC 1RB और 1RA यह इस तरह से हमारे पास एक फिर्टर को फर्दर डिस्ट्रिब्यूट किया जाता है अलग-अलग मोडिल के नाम से और यह auxiliary supply transformer हो गया यह हमारे पास control transformer की bus B होगी यानि की second source हो गया यह और यह bus A control transformer for bus A यह हमारे पास की second arrangement हो गया इस तरह के से friends हमारे पास पूरी MCC होती है I hope आपको audio clipping से भी और इस video से भी अच्छी तरह से समझ में आगा होगा इससे आप कभी अगर industry में जाते हैं तो आपको एकदम से ऐसा नहीं लगेगा कि मैं इस चीज़ को नहीं जानता अगर आप इस video को अच्छी तरह से देख लेंगे और समझ लेंगे पूरी इस video को देख लेंगे तो आपको पूरा arrangement समझ में आ गया होगा MCC का कोई कैसे arrangement होता है अगर आपको friends इससे related कोई भी question हो जिससे कि आपकी knowledge में और इजाफा हो सके तो please मुझे ज़रूर comment box में लिखे बताइएगा और भी इस तरह की अच्छी interesting में videos आपके लिए arrange करके लेके आता रहूँगा तब तक के लिए thank you friends and have a nice day